तो कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि अच्छे ही होंगे, मज़े में होंगे, क्योंकि सेक्टोरियल ग्रोथ जो है कहीं कहीं स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो मैंने भी डिसीजन लिया कि चलिए आपको एक राइट वे एनालिसिस देता हूँ, जो कि chemical sector analysis मैं आज करने वाला हूँ, ताकि आपको एक सेक्टर ग्रोथ में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ज़्यादा मल्टीबैगर ढूंढने में आसानी होती है। मैं उस पर भी सीरीज़ बनाऊंगा कि how to pick multibagger stocks, जबकि मैं दो uh, वो बना चुका हूँ uh, आपको बताने के लिए शॉर्ट शॉर्ट में कि कैसे हम छोटे-छोटे स्टेप्स को देखकर मल्टीबैगर पिक कर सकते हैं। तो फिलहाल उसको मैं बाद में देखूंगा। अभी समझते हैं कि हमें जो भी सेक्टर है उनमें जो ग्रोथ दिखता है तो उस पर राइड करना चाहिए या स्पेसिफिक कोई स्टॉक पे राइड करना चाहिए। तो सबसे पहले इस चीज़ का कन्फ्यूज़न मैं आपसे दूर कर दूं, फिर मैं चलूँगा अपने केमिकल सेक्टर के एनालिसिस पे, जिसका मैं वैल्यू चैन बताने वाला हूँ। आपको दिख रहा है इसमें अपॉर्चुनिटी क्या दिख रही है, मुझे क्या दिख रही है, इसमें इंटरनेशनल इशू क्या हो सकते हैं जो हमें बेनिफिट दे सकते हैं, ग्लोबल इशू क्या हो सकते हैं जो हमें बेनिफिट दे सकते हैं, ग्रोथ क्या हो सकती है इसकी, रिस्क असेसमेंट क्या है, क्या-क्या चीज़ें हमें सावधानी देखनी होती है इसमें, और उसके बाद अंत में बताऊंगा कि मेरा ओपिनियन क्या है इस सेक्टर को लेकर। तो फिलहाल इस चीज़ को मैं देखते हुए, लेकिन उससे पहले आपको ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि एक स्टॉक स्पेसिफिक और एक सेक्टर दोनों अलग-अलग चीज़ होती है। मैं एक साधारण एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूँ। मान लीजिए कोई <clears throat> market है, ठीक है, उस मार्केट का ग्रोथ जो है, क्योंकि उसकी जो मार्केट साइज है वो बहुत बड़ी है, तो पूरी मार्केट जब ग्रोथ करती है तो उस मार्केट का एक दुकान ऑटोमेटिक ग्रोथ करता है। वो अलग चीज़ है कि कोई कबाड़ के भाव में हो तो उसका अलग बात है, लेकिन ज़्यादातर ऑन एवरेज यदि हम बात करते हैं तो उसमें जो पूरा मार्केट की जो शॉप्स हैं वो भी ग्रोथ करती हैं। बट जब हम स्टॉक स्पेसिफिक की बात करते हैं तो हो सकता है कि गवर्नमेंट की कुछ उस पर ध्यान ना हो, सेक्टर गवर्नमेंट के विपक्ष में हो और उस डिसीजन से इम्पैक्ट ना हो रहा हो, या कोई उसमें ऐसा प्रोडक्ट हो जो कि इंटेंट हो उसमें, जिसमें पोटेंशियल हो, उस कारण से वो ग्रो कर रहा है। लेकिन जब वो पोटेंशियल उससे ख़त्म होगा तब उसमें जो है कहीं ना कहीं आपको बियरिश मूड दिखेगा, क्योंकि पूरी सेक्टर जब बियरिश है और वो केवल वो चल रहा है। तो ये जो होता है माइनर डिफरेंसेस जो होते हैं, इसे हमें बाकायदा स्टॉक मार्केट इन्वेस्ट करने से पहले समझ लेना चाहिए। खैर, ये सारी बातें मैं अपने ग्रैंड मास्टर सीरीज में बता रहा हूँ जिससे कि आपको आसानी हो। फिलहाल हम यहाँ पे समझते हैं, सबसे पहले हम समझेंगे कि वैल्यू चेन इस जो होता है अपना स्पेशलिटी केमिकल का, वो क्या होता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि स्पेशलिटी केमिकल का जो मैं वैल्यू चेन का वो चैन बनाया हूँ, तो सबसे पहले हम समझते हैं कि फीड स्टॉक क्या कहलाता है। देखो बस, फीड स्टॉक एक तरह से समझो कि ये रॉ मटेरियल है जिसमें हम लोग डालते हैं, जैसे किरोसिन हो गया या हैवी ऑयल हो गया या इथिलीन हो गया, ये सारे चीज़ जो होते हैं वो होते हैं फीड स्टॉक, ठीक है। But feed stock raw material का कभी भी कॉस्ट देखें क्या कि आप ज़्यादा है? नहीं, ठीक है, उसका रॉ मटेरियल का कॉस्ट ज़्यादा नहीं है। तो हम जैसे जैसे चैन बढ़ते जाएगा हमारी वैल्यू भी वैसे वैसे बढ़ती जाएगी। बट जब हम रॉ मटेरियल से कोई कमोडिटी बनाते हैं या बल्क बनाते हैं जो कि डायरेक्ट रूप से हमें इम्पैक्ट करता है, तो इस रॉ मटेरियल से इसकी कॉस्टिंग ज़्यादा होती है। ये सारे केमिकल्स में आएंगे, ठीक है, हम लोग वैसे चेक करते हैं। फिर इसको जब हम फॉरवर्ड इंटीग्रेटेड करते हैं तब हमें मिलती है स्पेशलिटी केमिकल, ठीक है। यहाँ पे बल्क और कमोडिटी से स्पेशलिटी केमिकल मिलती है। हम समझेंगे कि इसमें क्या होता है, बल्क कमोडिटी क्या होती है और स्पेशलिटी केमिकल क्या होता है, क्या डिफरेंसेस होते हैं, कब स्पेशलिटी केमिकल बल्क कमोडिटी बन जाता है, ये सारे चीज़ हम समझेंगे। फिलहाल आप चैन समझिए। तो बल्क कमोडिटी के बाद स्पेशलिटी केमिकल बनता है और स्पेशलिटी केमिकल के बाद जैसा कि स्पेसिफिक नीड हो, ठीक है, कंज्यूमर को या ह्यूमन बीइंग को या एनिमल्स को या किसी इंडस्ट्रियल्स को, तब हम वैसा प्रोडक्ट देते हैं, मतलब फाइनल टच देते हैं और उसके बाद उसे एज ए कंज्यूमर तक रीच करते हैं, मतलब पहुंचाते हैं। तो ये जो चैन है आपको यहाँ से आपको फॉरवर्ड इंटीग्रेटेड जैसे जैसे होते जाएगा वैसे वैसे वैल्यूएशन बढ़ती जाएगी और मार्जिन बढ़ती जाएगी। दैट मीन्स मार्जिन भी यहाँ चैन के अकॉर्डिंग इंक्रीज होगा और वैल्यू भी इंक्रीज होगा। तो आपको केमिकल सेक्टर में इस वैल्यू चैन से एक चीज़ समझ में आ जाना चाहिए कि जो जो स्टॉक जो है, जो कंपनी जो है, ये सारी चीज़ पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट होगी, वहाँ पे ज़्यादा मार्जिन होगा। दैट मीन्स वो कंपनी ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा, उसे कंपटीशन कम मिलेगा। ये सारी चीज़ तो आपको समझ में आ गई होगी। बट अब समझते हैं कि बल्क कमोडिटी और स्पेशलिटी केमिकल्स के क्या-क्या फीचर्स हैं और क्या-क्या चीज़ें हमें इसमें देखनी पड़ती हैं। तो यहाँ पे हम जब देखेंगे दोस्तों तो स्पेशलिटी केमिकल का जब बैकवर्ड इंटीग्रेशन होता है, ठीक है, जब बैकवर्ड इंटीग्रेशन कीजिएगा तो आपको फिर से वो बल्क या commodity मिल जाएगा। उसके बाद स्पेशलिटी केमिकल, केमिकल जो है वो कब बल्क और कमोडिटी बन जाता है, क्यों? क्योंकि देखो बॉस, कोई भी नया चीज़ आता है और उसमें जब प्रॉफिट ज़्यादा होते हैं ना, तो उसमें कंपटीशन धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं, मतलब कि नए प्लेयर्स आएंगे उसमें, नई नई चाहत होगी, दिखेगा कि नहीं। मान लो कि मुझे यहाँ पे है, ठीक है, मैंने एक स्टॉक लिया, वैसे भी इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटजी में बताता हूँ कि मैंने मान लो कि रिलायंस ले लिया, ठीक है, रिलायंस पच्चीस हज़ार से जैसे पचास हज़ार होगा तो एक उसमें वो ब्रेकआउट देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि उसमें मूव हो जाते हैं, मतलब ज़्यादा इन्वेस्टर उसके तरफ अट्रैक्ट होते हैं। वैसे ही जैसे स्पेशलिटी केमिकल में ज़्यादा डिमांड आएगा या वैसे स्पेसिफिक कोई चीज़ के लिए यदि कोई इन्वेंट करता है तो उसमें प्लेयर्स एंट्री लेने कोशिश करने लगेंगे, लेकिन उसका क्या होता है कि एक वैलिडेशन टाइम होता है, ठीक है, एक वैलिडेशन टाइम होता है जिसमें कि आप कोई एंट्री बैरियर मान लो एक तरह से कि वो एंट्री बैरियर होता है उस कंपनी का, ठीक है, कि आप उसमें एंट्री नहीं ले पाइएगा क्योंकि टेक्नोलॉजी उसके पास है। तो ये वैलिडेशन और टेक्नोलॉजी कब होती है ख़त्म? जब टेक्निकल ब्रीच हो, मतलब टेक्निकल जो उसने यूज किया था, जिस टेक्निकल के कारण उसने बनाया था, वो ब्रीच हो गई, मतलब टूट गई, सारे लोग समझ गए। तब क्या होंगे बॉस? तब आ जाएंगे इसमें मोर प्लेयर्स।
ज़्यादा प्लेयर्स आ जाएंगे। जैसे ज़्यादा प्लेयर्स आए तो इसकी जो प्रोडक्शन हो जाएगी दैट मीन्स हाई हो जाएगी, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स बनाने लगे, प्रोडक्शन हाई हुआ, दैट मीन्स सप्लाई ज़्यादा डिमांड कम, तो वो जैसे ही बल्क और कमोडिटी में आ जाता है तो फिर ये जो हो जाता है वो लो मार्जिन बिजनेस हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको हमेशा सेक्टर एनालिसिस में इस चीज़ को देखना है कि कौन सी कंपनी कितने स्पेशलिटी केमिकल्स पे प्रॉफिट ऑफ मार्जिन कम कमा रही है और बल्क और कमोडिटी में कौन-कौन से, अ, कंपनी है और उसका क्या इम्पैक्ट है या उसका मार्केट शेयर क्या है, मार्केट साइज क्या है। तो ये दो चीज़ आपको निहायत ज़रूरी होगा इस पूरे केमिकल सेक्टर में समझने से। ऐसा नहीं करना कि केमिकल सेक्टर में ग्रोथ है तो अंगड़ू बंगड़ू कुछ भी उठा के डाल दिए, ठीक है। ये कोई वो नहीं है, गए शाम को ऐसे दोस्तों के साथ बैठ के खेल रहे हैं, चाय पी रहे हैं, छुट्टा मार रहे हैं, भैया यहाँ पैसे लग रहे हैं, ठीक है ना। तो आसानी से नहीं, बहुत मेहनत से पैसे आते हैं, तो थोड़ा मेहनत किया करो और थोड़ा की चीज़ समझा करो, जो छोटी-छोटी चीज़ें होती है ना उस पर ध्यान दिया करो, टाइम दो, ठीक है। इनवे, अ, स्टॉक मार्केट कोई वो नहीं है सिक्का हेड एंड टॉस वाली कहानी, इसमें ज़्यादा आपको अपने टाइम को कंज्यूम करना पड़ेगा, एक्सपेंड करना पड़ेगा, ताकि आप इस चीज़ का एक्सपर्ट हो सके, ठीक है। आप भी वो चीज़ समझ पाएँ जो कि स्मार्ट इन्वेस्टर उस चीज़ को देखते हैं, ठीक है। फिलहाल फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो बल्क कमोडिटी की जब हम बात करते हैं तो बल्क कमोडिटी में क्या होता है, लो मार्जिन होती है, ठीक है। उसके बाद इसका प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, प्लांट की रेगुलरिटी ज़्यादा होगी, प्लांट की आवश्यकता इसमें ज़्यादा पड़ेगा, एम्प्लॉय ज़्यादा पड़ेंगे, एरिया ज़्यादा पड़ेगा, मतलब लैंड ज़्यादा होने होंगे, मशीनरी हैवी हैवी होंगी, तो इसलिए इसमें जो होता है कैपिटल इंटेंसिव ज़्यादा लगता है, ठीक है। इस चीज़ को समझिए, लो मार्जिन होता ही है, ये तो कोई शक नहीं, बट ये बल्क कमोडिटी जब प्रॉफिटेबल होता है तो हर कंपनी की एक सोच होती है कि हमें जो है प्रॉफिट कहाँ से बढ़ाना होगा। तब ये क्या करती है कि प्रोडक्शन और क्लाइंट तो बढ़ाती ही है, लेकिन उस उधर जब भी बढ़ाती है तब क्या होते हैं कि नए नए प्लेयर्स इसमें एंट्री ले रहे होते हैं, नए नए जैसे प्लेयर्स एंट्री ले रहे होते हैं तो वो कहीं ना कहीं मार्केट एक स्टेबल हो जाती है या डिक्रीज होने लगती है। तब हम क्या करते हैं, इसमें क्या खोजने लगते हैं, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बचा लें, ठीक है, यानी दुकानदारी वाली चीज़ आ जाती है बहुत। तो ऐसे चीज़ में जब आप इन्वेस्ट करोगे और कहोगे कि सर मल्टी बैगर हो जाए तो कहाँ से होगा भाई, वो तो ट्रांसपोर्ट बचाने के चक्कर में है, ठीक है। रिलायंस ट्रांसपोर्ट बचाती है तो समझ में आता है कि उसके बिजनेस में और भी तरह से प्रॉफिट आते हैं, लेकिन यहाँ प्रॉफिट एक ही जगह से आ रहा है, ट्रांसपोर्ट से कितना बचा लोगे भाई। तो ट्रांसपोर्ट बचाएगा तो उसके लिए क्या करना होगा, नियर द प्लांट खोलने होते हैं, कहाँ जहाँ उसका प्रोडक्शन बिक रहा हो या कंज्यूमर तक पहुँच रहा हो, एम्प्लॉय का कट ऑफ करेगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें करने लगता है। बट स्पेशलिटी केमिकल की जब हम बात करते हैं तो स्पेशलिटी केमिकल्स में सबसे बड़ा जो कैपिटल लगता है वो लगता है आर एन डी डिपार्टमेंट में। दैट मीन्स ये जो कॉस्ट है इसमें हाई होता है।
ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं कि कोई स्किल, मतलब स्किल नहीं, नॉलेज जो है उतना नहीं लगता है जितना कि यहाँ स्पेशलिटी केमिकल का होता है, क्योंकि ये कॉपी कैट है ना बॉस, किसी ने पहले स्पेशलिटी स्पेशल केमिकल बनाया होगा, फिर इसका कॉपी कैट यहाँ पे किया होगा, तो वो तो एक कॉपी कैट में कोई ज़्यादा आपको आर एन डी नहीं किया, आपने ज़्यादा दिमाग नहीं खपाया। एक तो वो दो प्लस दो चार होता है, हमने सीख लिया तो दो प्लस दो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, बट दो प्लस दो चार इसने बताया, तो इसलिए यहाँ पे आर एन डी कॉस्ट ज़्यादा होती है और यहाँ पे नॉलेज का भी और वो ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे ये चीज़ समझने वाली है। देखिए जब भी हम आर एन डी कॉस्ट की बात करते हैं तो मे बी यहाँ पे फेल्योर का भी चांस बना रहेगा, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना कि क्या उसका जो आर एन डी का सक्सेस रेट है वो कितना है, ये भी आपको एनुअल चार्ट में देखने को मिल जाएगा। एनुअल चार्ट थोड़ा बहुत ओवरव्यू में लुकअप कर लिया करो ताकि आपको आसानी हो, ठीक है। तो आर एन डी कॉस्ट यहाँ पे हाई होता है, नॉलेज भी यहाँ पे हाई होती है, बट प्रॉफिट ऑफ मार्जिन की बात करें, यदि प्रोडक्ट आ गया रेगुलेटरी में चला गया, ठीक है, रेगुलेटरी में टाइम लग जाते हैं थोड़ा बहुत नए प्रोडक्ट को लेकर, ठीक है, तो इसलिए वहाँ पे तीन से चार से पाँच या तीन से पाँच साल लगते हैं, ठीक है, जिसके कारण <clears throat> यहाँ पे एंट्री बैरियर होता है। वो जो वैलिडिटी मैंने बताया ना, उसके बाद यदि पेटेंट ले लिया तो फिर वैलिडिटी उसकी बढ़ जाएगी। ये सारी चीज़ें होती है स्पेशलिटी केमिकल्स में, इसलिए यहाँ पे प्रॉफिट ऑफ मार्जिन जो होता है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा होता है इसमें, इससे क्योंकि या और तीसरी चीज़ कि सबसे बड़ी चीज़ कि ये कोई स्पेसिफिक, अ, प्रॉब्लम को लेकर होती है, ठीक है। उसका, उम, देखो कोई भी चीज़ जब आर एन डी क्या होता है, आर एन डी तभी होता है जब किसी प्रॉब्लम से इशू हो रहा हो, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ही आर एन डी किया जाता है और उसके लिए एक सही तरह से मैकेनिक, मैकेनिक्स अप्लाई किया जाता है ताकि वो प्रॉब्लम जल्द से जल्द रिजॉल्व हो सके, ठीक है। तो इसलिए आर एन डी होती है। और यहाँ पे जब वो स्पेसिफिक प्रॉब्लम सॉल्व होने लगती है तो जिस जिसको वो स्पेसिफिक प्रॉब्लम होगी या इंडस्ट्री को होगी या किसी सेक्टर को होगी, मान लीजिए फार्मा सेक्टर को ही होगी, तो वो हमेशा रेट जो है वो हाई करके देते हैं। हम समझेंगे जब किसी कंपनी के एनालिसिस करेंगे ना, जैसे कि मैं नेक्स्ट करने वाला हूँ आपको, अ, एल्काइल एमाइंस और बालाजी एमाइंस या जुबिलेंट इंग्रेविया ये सब का, तो उससे पहले यदि ये सब भी आपको जानना हो तो हमारे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, ताकि मैं जैसे ही डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन जाए और आप उसको सही तरह से एनालाइज कर पाए। तो यहाँ पे स्पेसिफिक प्रॉब्लम को उसने रिजॉल्व किया, इसके कारण जो है प्रॉफिट ऑफ मार्जिन बढ़ जाती है। बट कंडीशन एक और आती है स्पेशलिटी केमिकल में, इसकी लाइफ साइकिल को लेकर कि भैया इसका लाइफ साइकिल कैसा होगा। तो लाइफ साइकिल को हमने तीन भागों में डिवाइड किया है। सबसे पहले इनिशियल, ठीक है, सबसे पहले initial, second peak cycle, peak life, मतलब पीक लाइफ मतलब जब वो सबसे ज़्यादा इंटेंट हो, और थर्ड स्टेबल। अब समझते हैं इस तीनों लाइफ साइकिल के बारे में। इनिशियल लाइफ साइकिल क्या होगा बॉस? जब वो आर एन डी पे होगा, that means R N D cost यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। एक हाई रिस्क होता है कि क्या मेरे उसको प्रोडक्ट को अप्रूवल मिल पाएगा कि नहीं, मतलब क्लियरेंसेस मिल पाएंगे कि नहीं, चाहे वो इन्वायरमेंट की हो, चाहे वो ह्यूमन सेफ्टी की हो, चाहे वो हजार्डनेस की हो, ये सारे चीज़ को देखते हुए रेगुलेटरी में ये डर बना रहता है कि हमारे प्रोडक्ट को क्लियरेंस होगा कि नहीं होगा। एक हाई रिस्क इससे भी होता है कि क्या मेरा सक्सेस है या फेल हो जाएगा, ठीक है, जो प्रॉब्लम के लिए ये आर एन डी हो रही है। बट जब ये सारे चीज़ से गुजर जाता है प्रोडक्ट, तब आता है एक पीक पोजीशन में। पीक पोजीशन में क्या होगा बस, उसका डिमांड जो है बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है, डिमांड ज़्यादा होगा और सप्लाई जो है वो कम रहेगा, क्योंकि केवल इसी के पास वो टेक्नोलॉजी है, that means single technology है, तो इसलिए इसकी जो कॉस्ट होगी वो एक तरह से मोनोपोली में होगी। दैट मीन्स इसका मार्जिन जो है होगा, प्रॉफिट मार्जिन बहुत हाई होगा। इस कारण से क्या होगा बॉस, इसका रेवेन्यू जो है वो मल्टीपल ग्रोथ करेंगे। रेवेन्यू क्या होगा, मल्टीपल ग्रोथ होंगे, ठीक है। ये पीक पोजीशन पे है। यदि आप जिस कंपनी का एनालिसिस कर रहे हो, ठीक है, आपको सेक्टर में, केमिकल सेक्टर में ऐसे ऐसे स्टॉक को ढूंढना है जो इस फेज में हो, ना कि इस फेज में हो, ना कि इस फेज में हो। मैं थर्ड वन भी बताता हूँ कि क्यों इस फेज में मुझे भी अच्छा नहीं लगता, और इनिशियल में तो हाई रिस्क है, तो यहाँ से गुजर जाने दो, जब इस फेज में आ जाएगा तब हम देखेंगे कि हाँ हमें क्या करना है। अब बात करते हैं कि स्टेबिलिटी की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि स्टेबिलिटी में कब होगा स्टेबिलिटी, जब स्पेशलिटी केमिकल से वो बल्क कमोडिटी में आ जाएगा। दैट मीन्स जब उसकी टेक्निकल ब्रीच हो जाएगी, जब उसका वैलिडेशन ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, जब वो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर आ जाएंगे, ठीक है, ये तीन कंडीशन जैसे होगा वैसे उसका क्या होगा कि डिमांड जो है वो उतना ही रहेगा but supply more than demand हो जाएगा। तो वैसे में वो चीज़ आ जाती है कमोडिटी का, ठीक है, वो अब स्पेशलिटी केमिकल नहीं रह जाता है। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद फिर फाइनल प्रोडक्ट और कंज्यूमर पे आते हैं। कंज्यूमर में कौन कौन से आते हैं भैया, तो B to B and B to C. एक जो कंज्यूमर को प्रोवाइड किया जाता है, business to consumer and business to business. ज़्यादातर स्पेशलिटी केमिकल्स में सबसे बड़ी चीज़ यही होता है कि ये किसी सेक्टर का एक रॉ मटेरियल होता है। जैसे फार्मा में, फार्मा में यदि हम एथिलीन प्रोवाइड करते हैं, दैट मीन्स कि आप बी टू बी मतलब आपके प्रोडक्ट से फार्मा ड्रिवन हो रहा है। जब हम पेस्टिसाइड की बात करते हैं तो उसमें पीरिडीन और ये सब भी चीज़ को सप्लाई करते हैं। डेंटल की बात करते हैं तो उसमें नाइसिमिडीन या नाइसिन की बात करते हैं। तो इससे पता चलता है कि हमारे बिजनेस से एक किसी और का बिजनेस ड्रिवन हो रहा है, मतलब आप किसी बिजनेस के एक कोर मटेरियल हो, ठीक है, इसलिए आपकी डिमांड हमेशा बनी रहेगी। और जब कंज्यूमर की बात करते हैं तब भी, ठीक है, तो इसलिए ये सेक्टर मुझे ज़्यादा पसंद है कि नहीं है वो मैं लास्ट में बताऊंगा, जब मैं रिस्क आपको बताऊंगा इस सेक्टर का, ठीक है, क्योंकि ग्रोथ के बाद मैं इसमें रिस्क बताऊँ। बट अब बात करते हैं इसकी अपॉर्चुनिटी की। तो जब हम अपॉर्चुनिटी की बात कर रहे होते हैं तो आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि इस सेक्टर का जो डाइवर्सिफाइड है, ठीक है, मतलब डाइवर्सिफिकेशन जो है प्रोडक्ट का, वो कहीं कम नहीं है। ये समझ जाना कि ये केमिकल है तो इसमें बहुत कम होंगे। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ, एग्रो में, फार्मा सेक्टर में इसके 51 टू 60 परसेंट तक इसका डिमांड है। दैट मीन्स 60 परसेंट जो ये सप्लाई करता है वो फार्मा का करता है। तो ये समझ लो कि कितनी ज़्यादा ज़रूरत है फार्मा सेक्टर को स्पेशलिटी केमिकल का, ठीक है। सेकेंड चीज़, जब हम एग्रो बिजनेस पे आते हैं तो वहाँ पे भी 20 से 25 परसेंट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। यहाँ पे भी आप समझ सकते हो, इंक्स हो या आपका परफ्यूम फ्रेगनेंस हो या पेंटिंग हो या कोटिंग हो या इंडस्ट्री में कोई सॉल्वेंट्स की काम हो, ठीक है, या आपका ये कॉस्मेटिक्स हो, ये सारे चीज़ में, या वो आपकी ग्लास की जो कवर होती है एंड्रॉयड की, उसकी बात हो, तो बहुत सारे चीज़ों में हमें केमिकल्स की ज़रूरत पड़ती है। तो ये आप कहीं इसको एक इंटेंट वे में मत समझ लेना कि बहुत छोटा इसका वो एरिया है, ये बहुत बड़ा एरिया है इसके प्रोडक्ट का डाइवर्सिफिकेशन का। तो <clears throat> सबसे पहला अपॉर्चुनिटी तो ये देखने को मिलता है। और सेकेंड अपॉर्चुनिटी जो ग्लोबल चल रहा है, ठीक है, ग्लोबल इशू चल रहा है, चाहे वो वार की सिनेरियो हो, रसिया यूक्रेन वार हो या चाइना ताइवान को लेकर हो, तो इसमें कहीं ना कहीं प्रॉफिट हमें होने वाली है, ठीक है, कहीं ना कहीं प्रॉफिट हमें होने वाली है, क्योंकि डिमांड जो है हमारा बढ़ेगा, ठीक है, और सप्लाई जो है हम अभी उतना नहीं दे पा रहे हैं। दैट मीन्स एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि जब और यदि हम बात करते हैं <clears throat> स्काई ब्लू ऑफ चाइना जो स्टार्ट किया था 2017-18 में, जिसके कारण मतलब कि पॉल्यूशन फ्री करने की जो वो थी, तो उसमें कई केमिकल्स कंपनी जो है वो बंद हो गए, जिसके कारण कि भारत में इसका जो है कहीं ना कहीं डिमांड और बूम आने लगा। वहीं से इस सेक्टर में हमें ग्रोथ देखने को मिलने लगी। आज उस पर यदि हम राइड कर रहे होते तो अभी तक तो पाँच छः गुना हो गए हैं कई स्टॉक, ठीक है, कई स्टॉक दस गुना, बारह गुना, बीस गुना भी हो गए हैं। जो गवर्नमेंट है वो देख रही है, इकोनॉमिक्स पे ज़्यादा ध्यान दे रही है, जैसे कि आत्मनिर्भर भारत हुआ या मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट हुआ, या पहले केमिकल सेक्टर में एक इशू था कि क्लियरेंसेस नहीं मिलते थे जल्दी, इन्वायरमेंटल इशू जो क्लियरेंस होता था वो नहीं मिलता था, रेगुलेटरी और वैलिडेशन में ज़्यादा टाइम लगता था, पेटेंट में ज़्यादा टाइम लगता था। तो ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जो है इस पर वर्कआउट की है और इसको कहीं ना कहीं टाइम वाइज मिनिमाइज्ड की है। अब हम बात करते हैं जब ग्रोथ की, तो ग्रोथ में आपको एक चीज़ मैं क्लियर बता दूँ कि वर्ल्ड का जो इसका मार्केट साइज है वो फोर ट्रिलियन डॉलर है। कितना? फोर ट्रिलियन डॉलर है। और जब हम इंडिया की बात करते हैं तो अभी इंडिया केवल 178 बिलियन डॉलर है। दैट मीन्स वर्ल्ड का ये केवल फोर परसेंट है।
आप इस बात को समझ लीजिए कि ये वर्ल्ड का केवल फोर परसेंट जो है इंडिया में 178 बिलियन डॉलर है, जिसमें एक्सपोर्ट जो है ये कितना करता है तो 45 डॉलर और इंपोर्ट जो है वो करता है कितना तो 50 डॉलर। ठीक है, आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कि जब हम इस 4 परसेंट को यदि 25 परसेंट या 26 परसेंट पे भी मीट कर देते हैं वर्ल्ड के अकॉर्डिंग, देन आप समझ सकते हो कि इस कई स्टॉक, ठीक है, ये इस सेक्टर हमें तो लगता है 50 60 70 गुना हो सकता है। ठीक है, बात समझिए, 4 परसेंट पे ये इतना यदि आप ग्रोथ देख रहे हो तो सोचो कि यदि ये 25 टू 26 परसेंट मीट कर गया वर्ल्ड के, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जहाँ कि हम लोगों ने टॉप वन पे रैंक पे लगाया, बहुत सारे प्रोडक्ट, ऐसे एक दो नहीं है। मैं आपको हर कंपनी के उसमें एनालिसिस में बताते रहूँगा, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप चैनल से जुड़ जाएं, सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, यहाँ पे ग्रोथ, ये जो बिग अपॉर्चुनिटी दिख रही है और ग्रोथ दिख रहा है, ये हमें बहुत ही मतलब अट्रैक्ट कर। ग्रोथ की जब बातें हो रही हैं तो मैं एक एग्जांपल आपको बता दूं कि जब हमने 1994 में, 1994 में आप यदि चार्ट खोल के देखिएगा तो जितने भी आईटी सेक्टर स्टॉक्स हैं वो कहीं ना कहीं डबल डिजिट या सिंगल डिजिट में दिखेंगे। ठीक है, ज़्यादातर स्टॉक आपको डबल, और इससे यदि बैकवर्ड आप दो साल और पीछे चले जाएं यानी 1992 में, तब तो आपको definitely over the 90 percent IT stocks will be in only two digit और सिंगल डिजिट्स। तो यदि हम उस समय आईटी सेक्टर के स्टॉक पे राइड कर रहे होते तो आज सोचो कि क्या स्थिति है आईटी सेक्टर की, कितना हमारा जो रिवेन्यू है वो मल्टीपल हो जाता। तो वही सेम चीज़ क्यों यहाँ पे मल्टीपल हुआ, क्योंकि इसमें जो है ग्रोथ देखने को टाइम वाइज मिला। देखो प्राइस वाइज और टाइम वाइज दो चीज़ ऐसे होते हैं जिसमें ग्रोथ होते हैं तो आपको सही रिटर्न मिल पाते हैं, मतलब मल्टीबैगर सही हो पाता है। दैट मीन्स यहाँ पे जो है हमें लग रहा है कि पाँच दस पंद्रह साल तक इसमें ग्रोथ रहने वाले हैं। तो यहाँ पे आप जब राइड करोगे, अभी जो सिनेरियो है तो यहाँ से आपके रिटर्न बहुत अच्छे मिल सकते हैं। बट जब हम रिटर्न की बात करते हैं, और एक चीज़ हम समझ लेते हैं, यहाँ पे इंडिया का जो सी ए जी आर है, ठीक है, इंडिया का जो सी ए जी आर है केमिकल के उसमें वो कितना है तो थर्टी थर्टीन परसेंट, ठीक है। और चाइना का सी ए जी आर का कितना है आफ्टर दी ब्लू स्काई वो करके जब आया तो सेवन परसेंट। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि चाइना के सी ए जी आर से हमारा इंडिया का जो अप्रॉक्स टू हंड्रेड परसेंट मतलब डबल है, ठीक है। तो इस चीज़ से भी हमको पता चलना चाहिए कि हाँ इस सेक्टर में जो है कहीं ना कहीं पोटेंशियल है एक मल्टीबैगर का, ठीक है। बट जब हम मल्टीबैगर का बात कर रहे हैं तो बार बार मैं बोलना चाह रहा हूँ कि रिस्क उसके पीछे लगा रहता है। दैट मीन्स कब रिस्क इसमें सबसे बड़ी क्या है, सबसे बड़ी रिस्क ये होगी कि पॉल्यूटेंट जो हैं वो कहीं ना कहीं हमारे कंट्री में ज़्यादा होने लगे हैं और फिर जब केमिकल में ग्रोथ होगा तो और ज़्यादा होंगे। इसके जो वेस्टेज होते हैं वो मोर हजार्डस होते हैं कई उसमें केमिकल्स में, तो इसलिए उसका जो है प्रिपरेशन करना, उसको केयरफुली हैंडल करना, ये डेंजरस चीज़ हो सकती है। तो इसमें जो है रेगुलेटरी का चांसेस या बैंड होने का चांसेस या कहीं ना कहीं एक इम्पैक्ट होने का चांसेस कि हाँ इस चीज़ से इस एरिया को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंच रहा है, डेंजरस हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं कंज्यूमेबल जो होते हैं उस चीज़ में। अब जब हम सब्सिडी में देखते हैं तो ग्रीनरी की तरफ जब हम जाते हैं तो इसलिए आपको यहाँ वैसा भी स्टॉक सेलेक्ट करना है जो जिसमें कि थोड़ा सा रेगुलेटरी ईजी हो, ठीक है, मतलब थोड़ा लेस पॉल्यूटेंट हो, थोड़ा ग्रीनरी नेचर हो। तो वैसी यदि कोई आपको स्टॉक मिलती है, मैं बार बार बता रहा हूँ कि मैं कंपनी एनालिसिस में बताऊँगा, जब मैं केमिकल के दो चार कंपनी का एनालिसिस जब करूँगा तो उसमें बताऊँगा ये सारी चीज़ें। तो इस फैक्टर को भी आपको ध्यान देना है जब आप केमिकल सेक्टर के किसी केमिकल कंपनी के एनालिसिस कर रहे हो। तो ये सारी रिस्क होती हैं। या किसी भी चीज़ को लेकर अदर कंट्री में बैंड हो गया, मान लीजिए अदर कंट्री में बैंड हो गया तो उसका एक्सपोर्ट तो घट जाएगा ना, जो डॉलर में कमा सकता था जिसमें रेवेन्यू ज़्यादा हो सकती थी वो चीज़ कम हो गई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें थोड़ा सा ध्यान में रखना है। थोड़ा ये भी ध्यान में रखना है कि हाँ इंडिया में उसका कंजम्पशन ज़्यादा हो, अदर डेवलपिंग कंट्री में थोड़ा कम है, यदि नॉन डेवलपिंग कंट्री में ज़्यादा है तो वहाँ थोड़ा सा पॉल्यूटेंट को लेकर उतनी इशू नहीं रहती, ठीक है, क्योंकि वहाँ ग्रोथ दिखाना है, पॉल्यूटेंट हम बाद में संभालेंगे, ये पहले ग्रो होंगे तब ना पॉल्यूटेंट देखेंगे। लेकिन डेवलपिंग कंट्री में क्या है, वहाँ डेवलप्ड हो चुके हैं तो अब उन्हें ये सारी चीज़ें देखना है, ठीक है, क्योंकि वो तो डेवलप्ड हो चुके हैं, अब उन्हें ग्रोथ क्या, अब उन्हें केवल बरकरार रखना है। तो अब हेल्थ इशू देखते हैं, जैसे यूएस हो गया, ये सारी चीज़ें में, तो ये सब चीज़ें भी आपको इस रिस्क असेसमेंट में देखना होगा। अब बात करते हैं जब मेरी ओपिनियन का, तो <clears throat> मान लो यार कि मुझे लगता है कि ये पूरा सेक्टर एक बुलेट ट्रेन पे बैठ चुकी है, सही में ये पूरी सेक्टर एक बुलेट ट्रेन पे बैठ चुकी है जो कि बहुत तेज़ी से जाने वाली है, ठीक है। अभी थोड़ा सा स्पीड पकड़ा है, जब ये स्पीड पकड़ेगी तो ये किसी के हाथ नहीं आने वाली है। इसलिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि आप स्टॉक का एनालिसिस कीजिए या मेरे साथ जुड़े रहिए ताकि मैं आपको स्टॉक का एनालिसिस बताते जाऊँगा, उसमें आपको क्या अपॉर्चुनिटी दिखती है आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए या ना कीजिए, ये आपकी इच्छा है, मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है। बट मैं यहाँ पे अपना ओपिनियन बता रहा हूँ कि मुझे ये सेक्टर बेहद पसंद है और आने वाले पाँच सात साल में बहुत बड़ा मल्टीबैगर साबित होने वाले हैं। इसमें कई स्टॉक तो मुझे ऐसे लगते हैं जो कि लगता है कि नहीं अभी खरीद लो नहीं तो कल मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ऐसी स्टॉक भी मैं आपको साझा करूँगा आने वाले दिनों में। कुछ टाइम का इशू हो जाता है इसलिए लगातार वीडियो नहीं बना पाता हूँ। बट एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको कि इस स्टॉक में एनालिसिस करते समय आप कुछ की फैक्टर्स ज़रूर देखना जो अदर सेक्टर में नहीं देखते हो। पहला, कि आर ओ सी ई देखना, ठीक है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, और दूसरा आप इसका कैश फ्लो देखना बाकायदे बढ़िया से, जिसमें कि आपको ये पता चले कि उसका फिनेंशियल इन्वेस्टिंग कहाँ है, ठीक है, और उसका cash flow, net cash flow क्या है, इन्वेस्ट कहाँ कर रहा है, कहीं आर एन डी का कॉस्ट ज़्यादा तो नहीं आ रहा, फेलियर ऑफ द सक्सेस ज़्यादा तो नहीं है। तो यहाँ पे नेट मार्जिन देखने के बजाय आपको ये सारी चीज़ें देखना ज़्यादा आसानी होगा, ठीक है, ताकि आपको और रिलायबल हो और आप परफेक्ट तरह से जाएँ। मैं कैश फ्लो पे नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ, केवल इसीलिए क्योंकि मैं केमिकल सेक्टर के कई स्टॉक को एनालिसिस करूँगा, तो उससे पहले आपको कोई कन्फ्यूजन न रह जाए। तो इस चीज़ को आपको भी देखना है, कैश फ्लो को थोड़ा बढ़िया से देखिएगा ताकि आपको उसके फंडामेंटल्स में कोई क्रैक्स नज़र ना आए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.